Audio Jungle. Audio Jungle.
अस्सलामुअलैकुम। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही आसान तरीके से घर के ही रखे कुछ ही बेसिक से इंग्रेडिएंट्स में बनकर तैयार हो जाने वाला Mutton shorba बनाने की रेसिपी। और इसको बनाना जितना ज़्यादा आसान है, ये टेस्ट में उससे कई ज़्यादा मज़ेदार बनकर तैयार होता है। ये शोरबे वाले सालन के आगे आप हर तरह का सालन का टेस्ट जो है वो भूल जाने वाले हैं। तो चलिए बेहद आसानी के साथ बनकर तैयार हो जाने वाला Mutton shorba बनाना शुरू करते हैं, जिसके लिए यहाँ पर मैंने आधा किलो हड्डी लगा गोश्त ले लिया है। अच्छे टेस्ट के लिए आप हड्डी वाला ही गोश्त लीजिएगा। अब इसमें मैं कुछ पाउडर्ड मसाले ऐड कर दूंगी, जिसमें मैंने एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर ऐड करा है, आधा टीस्पून हल्दी पाउडर ऐड करा है, एक टीस्पून गरम मसाला पाउडर ऐड करा है, एक टीस्पून धनिया पाउडर ऐड करा है, एक टीस्पून ज़ीरा पाउडर ऐड करा है। Mutton shorba है तो इसमें हम पानी भी ज़्यादा ऐड करेंगे, इसीलिए इसमें मैं दो टीस्पून यानी कि एक टेबल स्पून नमक ऐड कर रही हूँ। एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड कर रही हूँ, इससे कलर अच्छा आता है और ये टेस्ट में बहुत ज़्यादा तेज़ भी नहीं होती हैं। अब इसमें मैं चार टेबल स्पून हरी मिर्च और हरा धनिए का पेस्ट ऐड कर रही हूँ। अगर आप कम स्पाइसी खाते हैं तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। इसी के साथ इसमें मैंने एक टेबल स्पून अदरक का पेस्ट ऐड कर दिया है और एक टेबल स्पून लहसुन का पेस्ट ऐड कर दिया है। इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद इसको हम मैरिनेशन पर रख देंगे कम से कम आधे घंटे के लिए। तो जब तक यहाँ पर हमारा मटन मैरिनेट हो रहा है, दूसरी तरफ हम इसकी बाकी की तैयारी कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने चार मीडियम साइज़ की प्याज को पतले स्लाइसेस में कट कर लिया है। इसी के साथ मैंने तीन मीडियम साइज़ के टमाटर को फाइन चॉप कर लिया है। Mutton shorba बनाने के लिए आपको प्याज टमाटर को चॉप करके ही लेना है, इसको ग्राइंड मत कीजिएगा। अब इधर मैंने एक वेसल ले लिया है, इसमें मैंने डेढ़ सर्विंग स्पून तेल ऐड कर दिया है। अब तेल को हम हल्का सा गर्म कर लेंगे। उसके बाद इसमें हम कुछ साबुत मसाले ऐड करेंगे, जिसमें मैंने चार लौंगे ले ली हैं, आधा इंच का दालचीनी का टुकड़ा लिया है, दो तेज़ पत्ते लिए हैं, दो हरी इलायचियाँ ली हैं जिनको मैंने हल्का सा खोल दिया है। इलायची के सीड्स में ही काफ़ी फ्लेवर होता है तो उसको हल्का सा खोल कर ऐड कीजिएगा। चौदह से पंद्रह काली मिर्च ले ली हैं। साबुत मसालों को तेल में हल्का सा फ्राई कर लेंगे, जिससे कि ये अपनी खुशबू जो है वो ऑयल में रिलीज़ कर देंगे। अब इसमें मैं हमारा आधा घंटा पहले मैरिनेट किया हुआ मटन ऐड कर दूँगी और इसको हाई फ्लेम पर दो से तीन मिनट तक फ्राई कर लूँगी। इन सभी चीज़ों को तेल में हल्का सा फ्राई कर लेने से अदरक लहसुन की और मसालों की रो स्मेल जो है वो रिमूव हो जाएगी। तो दो से तीन मिनट तक फ्राई करने पर आप देख सकते हैं ऑयल ऊज़ आउट हो गया है, मसाला काफ़ी दानेदार सा हो गया है और इसमें एक अच्छी सी खुशबू भी आ रही है मसाला भुन जाने की। अब इसमें हम अपनी कट की हुई प्याज और टमाटर ऐड कर देंगे और इसको भी एक से दो मिनट तक फ्राई कर लेंगे, जिससे प्याज टमाटर जो हैं वो अपना पानी रिलीज़ कर देंगे। उसके बाद इसमें हम पानी ऐड करके इसको टेंडर होने रखेंगे।
तो यहाँ पर प्याज को दो मिनट तक फ्राई करने पर आप देख सकते हैं प्याज टमाटर ने काफ़ी पानी रिलीज़ कर दिया है। तो इसको टेंडर करने के लिए मैं इसमें सिर्फ आधा कप ही पानी ऐड कर रही हूँ, जो कि एक सौ बीस एम एल है। अगर अभी ही हम इसमें ज़्यादा पानी ऐड कर देते हैं तो फिर बाद में ड्राई करने में बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है। पानी ऐड करने के बाद मैंने इसको एक बार अच्छे से मिक्स करके एक बॉयल आ जाने का वेट कर लिया है। अब इसको मैं कवर करके कुक होने रख दूंगी। पहले मैं हाई फ्लेम पर इसमें एक प्रेशर आ जाने तक का वेट कर लूँगी। उसके बाद मैं फ्लेम को मीडियम पर करके इसको दस से पंद्रह मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर पका लूँगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हाई फ्लेम पर इसमें एक प्रेशर आ गया है। अब मैं फ्लेम को कर दूँगी मीडियम पर, इसको दस से पंद्रह मिनट तक मीडियम फ्लेम पर पका लूँगी। पंद्रह मिनट तक मीडियम फ्लेम पर पकाने के बाद इसका प्रेशर जो है मैंने निकाला नहीं था, इसको इसी तरह रख दिया था दस मिनट के लिए और इसका प्रेशर जो है वो नेचुरली रिलीज्ड हो गया है। अब मैं इसको ओपन कर लूँगी। जो भी आप बना रहे हैं, चाहे वो मटन हो या पाए हो, इस तरह से अगर आप उसका प्रेशर जो है वो ख़ुद से ही रिलीज्ड होने देते हैं तो आपके मटन पाए जो है वो अपनी ही स्टीम में पकते रहते हैं और काफ़ी ईजीली टेंडर भी हो जाते हैं। और इस तरह से ऑयल भी जो है वो काफ़ी अच्छी तरह से ऊज़ आउट हो जाता है। तो सिर्फ पंद्रह मिनट ही इसको मैंने पका करके गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर दिया था, उसी में ही आप देख सकते हैं ये काफ़ी अच्छी तरह से टेंडर हो गया है। अब मैं फिर से गैस की फ्लेम को ऑन कर लूँगी और इसको मीडियम पर करके इसमें जितना भी पानी है इसको ड्राई कर लूँगी। इसको भूनते में इसमें से काफ़ी छींटे उड़ते हैं तो इसको मैं इस तरह से कवर करके भूनती हूँ और थोड़ी थोड़ी देर में इसको मैं चलाती रहती हूँ। अगर आपको जल्दी है तो इसका लिड हटाकर हाई फ्लेम पर इसको लगातार स्टर करते हुए भून लीजिएगा, जिससे कि इसका पानी जो है लिड हटाने से जल्दी ड्राई हो जाएगा। तो यहाँ पर मुझे इसे भूनते हुए लगभग सात से आठ मिनट हो गए हैं और जैसा कि आप देख सकते हैं इसका जितना भी पानी था वो ड्राई हो गया है और ऑयल ऊज़ आउट हो गया है। हमने जो इसमें चॉप करके प्याज टमाटर ऐड करे थे वो भी इसमें काफ़ी अच्छी तरह से घुल गए हैं। मसाला भी काफ़ी दानेदार सा हो गया है और इसमें से एक अच्छी सी खुशबू भी आ रही है मसाला भुन जाने की। और जो मसाला जो है वो अच्छी तरह से जब भुन जाता है तो उसमें इस तरह से बबल्स आने लग जाते हैं। बस यही कुछ पहचान है जिससे आप पहचान सकते हैं कि आपका मसाला जो है वो भुना है या नहीं। जब आपका मसाला इस तरह से प्रॉपरली भुन जाए तो इससे ज़्यादा इसको आपको नहीं भूनना है। ज़्यादा मसाले को भूनने से ये अक्सर काला पड़ जाता है। इस स्टेज पर आप इसकी ग्रेवी जो है वो एडजस्ट कर सकते हैं। यहाँ पर मैं इसको बिल्कुल पतला बनाने वाली हूँ तो मैं इसमें ज़्यादा पानी ऐड करूँगी। पानी की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं या फिर आप इसको बिल्कुल इसी तरह का भी सर्व कर सकते हैं। रोटी के साथ इस तरह का भुना हुआ बहुत ही टेस्टी लगता है। अब इसमें मैं छः सात साबुत हरी मिर्च ऐड कर दूंगी। इसी के साथ इसमें मैं दो टेबल स्पून फाइन चॉप किया हुआ फ्रेश हरा धनिया ऐड कर दूंगी। फ्रेश हरा धनिया इसमें बहुत अच्छा टेस्ट देता है और देखने में भी ये काफ़ी अच्छा लगता है, तो इसको आप ज़रूर से ऐड कीजिएगा।
फाइनली इसमें अब हम पानी ऐड करेंगे और बस इसी के साथ हमारा सुपर delicious Mutton shorba बिल्कुल रेडी है। इसको बनाना कितना ज़्यादा आसान था वो तो आपने देखा ही, और इसको बनाना जितना ज़्यादा आसान है टेस्ट में ही उससे कई ज़्यादा मज़ेदार बन करके तैयार होता है। तो हरा धनिया और हरी मिर्च भी मैंने इसमें अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है। अब इसमें मैं शोरबे के लिए पानी ऐड करूँगी, क्योंकि यहाँ पर हम Mutton shorba बना रहे हैं तो पानी इसमें मैं थोड़ा ज़्यादा ऐड करूँगी। इसमें मैं दो कप यानी कि आधा लीटर पानी ऐड कर रही हूँ। इस स्टेज पे पानी की क्वांटिटी जो है वो आप अपने हिसाब से बैलेंस कर सकते हैं। हमारे यहाँ इस तरह के मटन शोरबे को थोड़ा पतला ही खाना पसंद करते हैं। इसको आप गर्मा गर्म सर्व कर सकते हैं रोटी या चावल के साथ। पानी ऐड करने के बाद मैंने इसको अच्छी तरह से मिक्स कर दिया है। अब इसको मैं कवर करके कम से कम पाँच से छः मिनट के लिए हाई फ्लेम पर कुक कर लूँगी। उसके बाद मैं इसको इसी तरह कवर करके रखे रहने दूँगी एटलीस्ट पाँच मिनट के लिए। कवर करके हाई फ्लेम पर इसको थोड़ी देर पकाने से इसमें जो ग्रीन चिलीज़ हमने ऐड करी हैं वो भी सॉफ्ट हो जाएंगी और जो ये तेल इसमें से गायब हो गया है वो भी ऊज़ आउट हो जाएगा। तो बस पाँच से छः मिनट तक पकाने के बाद मैंने इसको कवर करके इसी तरह रखे रहने दिया था पाँच मिनट और। और जैसा कि आप देख सकते हैं ग्रीन चिली सॉफ्ट हो गई हैं और तेल भी काफ़ी अच्छी तरह से सरफेस पर आ गया है। फाइनली इसके ऊपर मैंने एक टेबल स्पून हरा धनिया और ऐड कर दिया है। अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गर्मा गर्म सर्व कर लेंगे। इस तरह के मटन शोरबे में आप रोटी को मलकर खाकर देखिएगा, बहुत ही टेस्टी लगती है। मतलब रोटी के छोटे पीसेस करके इसको शोरबे में ऐड करके अच्छे से मिक्स करके फिर खाइएगा, आपको बस मज़ा ही आ जाने वाला है। या फिर आप इसको गर्मा गर्म सिंपल वाले चावल के साथ में भी सर्व कर सकते हैं। चावल के साथ भी ये बहुत ही मज़े का लगता है। I hope आपको मेरी ये आज की सुपर easy झटपट बनकर तैयार हो जाने वाली मटन शोरबे की रेसिपी अच्छी लगी होगी। तो आप लोग भी इस मेथड से इसको ट्राई करें, घर में बनाएं और कमेंट सेक्शन में अपने फीडबैक भी दें कि इस मेथड से आपका Mutton shorba कैसा बनकर तैयार हुआ। तो अगर आपको मेरी रेसिपीज़ ट्राई करने के बाद अच्छी लग रही हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फैमिली फ्रेंड्स में इसको शेयर कर दिया करें। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है, अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साइड में जो बेल आइकन का बटन है उसको ज़रूर से प्रेस कर लीजिएगा। बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लेने से आपसे मेरी कोई भी लेटेस्ट वीडियोस मिस नहीं होंगी और इससे आपको मेरी इसी तरह की और भी delicious और easy फूड रेसिपीज़ का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेगा। और ये कम्प्लीटली फ्री भी है, सो काइंडली इसको जल्दी से प्रेस कर लीजिएगा। Okay, thank you so much for watching my video.